कैसे हो भी सभी प्यारे प्यारे साथियों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। मैं हूं आयुष चौहान। उत्तर प्रदेश में शिक्षा सेवा चयन आयोग के आगे छात्रों ने बड़ी मेहनत मशक्कत करके लगभग पिछले 10-12 दिन से अपनी आवाज़ उठाई और उस आवाज़ में 19 सितंबर को जो है महाधरना दिया गया। और महाधरने में जो मतलब पहले जो पहला धरना हुआ था, बड़ा धरना, उसमें अब मैं आज इस वीडियो में आपको सारी फिलहाल की स्थिति बताने की कोशिश करूंगा कि फिलहाल चल क्या रहा है उत्तर प्रदेश में, क्या सरकार की मंशा है, क्या वो अंदर से चाहते हैं, वो सब चीजें मैं आपको बताऊंगा और क्या प्रभाव हो रहा है अभी उपचुनावों का उत्तर प्रदेश में। तो पिछला धरना दिया जाता है और आयोग कहता है कि हम लोग जो है 10 दिन के अंदर कैलेंडर जारी कर देंगे। तो आयोग की तरफ से कोई कैलेंडर जारी नहीं किया जाता 10 दिनों के बाद भी। अब बच्चे फिर से धरना देते हैं। इस बीच में आयोग की तरफ से बयान ये दिया जाता है कि भाई हम लोग तो परीक्षा करा सकते हैं, कोई हमारे पास विभाग जैसे बेसिक शिक्षा विभाग जो है वैकेंसी भेजेगा, हम भर्ती करवा देंगे। हम भर्ती बोर्ड हैं, हम कोई किसी पर्टिकुलर चीज को कंट्रोल करने वाला बोर्ड नहीं है जैसे शिक्षा विभाग के स्कूलों को कंट्रोल करता है, वहां पर कितने पद रिक्त हैं, क्या है, उन चीजों को देखता है। तो अब जो दोबारा 19 सितंबर को धरना हुआ, उसमें भी बच्चों ने मांग रखी, अध्यक्षा जी ने यही कहा कि भाई हमने अधियाचन का लेटर भेज दिया है 11 तारीख में, और जो बेसिक शिक्षा विभाग है जो देखता है कि उत्तर प्रदेश में कितने पद कहाँ खाली हैं, कितने टीचर है हमारे पास, कितने नहीं है, कितने स्कूल है, अब वो बताएगा कि कितने पदों की जरूरत है। खैर इसमें पहले आगे बढ़ने से पहले मैं जानना चाहूंगा विभाग से कि जिनका पहले फॉर्म भरवा चुके हो 3 4 5 साल से जो भर्तियां लंबित हैं उस पे आप कुछ नहीं कह रहे हो, जिनका फॉर्म भर चुका है बच्चों के पैसे वापस कर दो ब्याज के साथ अगर आपको इतनी दिक्कत है तो, उनका तो अधियाचन वगैरह सब कुछ हो चुका है, फॉर्म भरे जा चुके हैं। दूसरा, टेट परीक्षा नहीं हो रही है हमारे राज्य में, तो भर्ती आना अलग चीज है, टेट तो करवाइए आप, उसका तो कैलेंडर जारी कीजिए। तो ना तो यूपी टीजीटी पीजीटी का कैलेंडर जारी किया गया और जो भर्तियों के फॉर्म भरवाए गए उनका कैलेंडर जारी नहीं किया, यूपी टेट को लेकर कुछ बात नहीं कही, तो जो काम ये कर सकते थे जो इनके अधिकार क्षेत्र में थे वो भी नहीं किए। अब मैं आपको बताता हूं जो अधियाचन के लिए लेटर भेजा जाता है कैसे, उस पर सारी प्रक्रिया क्या होगा, एक बार उसे समझने की कोशिश करते हैं। ऐसे जो है लेटर भेजे जाएंगे। हमारा जो है प्राथमिक शिक्षा विभाग भी है, माध्यमिक शिक्षा विभाग भी है, उच्चतर शिक्षा विभाग भी है। तो माध्यमिक शिक्षा विभाग के आसपास जो है अभी लगभग कुल मिलाकर 25,000 पद खाली पड़े हैं। ये तो वो है जो बिल्कुल खाली है, लेकिन इसके अलावा भी अगर ये देखा जाए कि कितने पद बनाए गए हैं और उनमें से कितने पद पर परमानेंट टीचर हैं, तो उस हिसाब से भी अगर देखा जाए तो ये जो पदों की संख्या है पूरे उत्तर प्रदेश में लगभग, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, 2 लाख से अधिक है।
आप अगर नॉर्मली देखोगे तो सत्तर अस्सी हजार टीचर्स के पद खाली है, लेकिन अगर आप गेस्ट टीचर्स, कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर, शिक्षा मित्रों को अगर हटा लो तो दो लाख से ज्यादा ये पद हैं जो खाली पड़े हुए हैं। तो ये फिलहाल जो आप देख रहे हैं सिर्फ माध्यमिक शिक्षा परिषद के पद हैं, यानी ये टीजीटी पीजीटी की वैकेंसीज हैं। इसमें प्राइमरी की, अपर प्राइमरी की वैकेंसीज अलग हैं, वो अलग से खाली पड़े हुए पद। आगे बढ़ते हैं, ये तो बात हुई कि पद खाली है। जब इन विभागों को लेटर जाएगा, क्या ये भर्ती करवाएंगे, क्या ये अधियाचन देंगे उन भर्तियों के लिए, ये सब कुछ डिपेंड करता है राजनीतिक मंशा पर। और राजनीतिक मंशा उपचुनावों की वजह से भाषण में तो है, लेकिन वो धरातल पर नहीं दिख रही है। धरातल पर कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हो रही है, पुरानी भर्तियों को लेकर भी कुछ नहीं है, बस अभी भाषण में भर्ती है, उत्तर प्रदेश की धरती है, ये तो चल रहा है, लेकिन वो क्या ये अधियाचन भेजेंगे उसमें अभी भी देखो मुझे, मैं काफी मतलब उस चीज को लेकर डाइसी हूं, क्योंकि ये हैं अधिकारी, ये चलते हैं कागज के हिसाब से, तो बच्चों की संख्या बटे टीचर करके कर देंगे कि हाँ हमारे यहाँ तो बाईस छात्रों पे एक टीचर है। अरे तुमने तो ऐसी स्थिति कर रखी है, कल को पांच छात्रों पे एक टीचर हो जाएगा, बच्चे एडमिशन ही नहीं लेंगे। जितने पद आपने बनाए, जितने स्कूल बनाए, जितने क्लासरूम बनाए, उनमें टीचर भेजिए, बच्चे लाने का काम कीजिए युद्ध स्तर पर, आप ऐसी सुविधाएं दीजिए स्कूलों में कि बच्चे आए। खैर आगे बढ़ते हैं, अब आपको मैं बताता हूं सरकार की मंशा क्या है। हालांकि जो महामहिम राज्यपाल जी हैं, इनका पद गैर राजनीतिक पद है, लेकिन ये कितना गैर राजनीतिक राजनीतिक होता है हमारे देश में हम सब जानते हैं। तो आनंदीबेन पटेल जी जो फिलहाल राज्यपाल हैं उत्तर प्रदेश में, उनका कहना है कि सरकारी नौकरी के चक्कर में ना पड़े, युवा स्वरोजगार की तरफ जाए। तो जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, मेरा आप सबसे यही आग्रह है, जितना जल्दी हो सके अपने आसपास कोई स्कूल खोल लीजिए। सरकारी स्कूल, सरकारी अस्पताल, जितनी भी सरकारी सुविधाएं हैं उन्हें बंद कर दिया जाए और अधिक से अधिक जो है आप स्वरोजगार की तरफ चले, यानी कि प्राइवेट स्कूल खोलो, ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट हॉस्पिटल खोलो, इन चीज़ों पर आप ध्यान दें, स्वरोजगार की तरफ जाएं, सरकारी रोजगार की तरफ ना जाएं। जो सरकारी पद हैं उन्हें कोशिश करेंगे कि आगे चल के धीरे धीरे कम किया जाए। सरकार पूरी मेहनत करेगी आप लोगों के भले के लिए, ताकि आप स्वरोजगार से सुशोभित रहें, सरकारी रोजगार से आप सुशोभित ना रहें, इसकी पूरी कोशिश करी जाएगी। तो आगे चल के सरकारी स्कूल बंद करेंगे, सरकारी बस हाँ नेताओं की जो पोस्ट हैं वो बनाकर रखेंगे, उसकी तरफ जो है पूरा बढ़िया तरीके से चलेगा, उसमें परिवारवाद भी चलेगा, उसमें पैसा भी चलेगा, उसमें धर्म भी चलेगा, उसमें सब चीज़ें चलेंगी। वहाँ भी हमने जो है उसे आ, बचा के रखा हुआ उस चीज़ को, अभी उस चीज़ पे आंच नहीं आने दी है। लेकिन जो जितने रोजगार वाली बातें हैं वहां हम देश को स्वरोजगार की तरफ लेकर जाकर रहे। ये है उत्तर प्रदेश की स्थिति। ये कड़वा सच आपको कोई बताए या ना बताए, मैं समय समय पर आकर जितना मेरी अंदर एक ये है, हर किसी का अपना एक दायरा है, जितना मेरा दायरा उससे बाहर निकल के आप लोगों को हमेशा सच में बताता रहूंगा क्या स्थिति है, क्या हो रहा है और क्या हो सकता है, ताकि आप अपनी मांगों को अच्छे से रख सकें। अब आगे की जो रणनीति है उस पर जो छात्र भी हैं वो भी वही कर रहे हैं और जो बाकी बच्चे हैं वो लोग भी। अब ये धरना शिक्षा विभाग के सामने देने से कुछ नहीं होगा, धरना देना होगा लखनऊ में, क्योंकि शिक्षा विभाग भर्ती तभी देगा जब सरकारी मंशा होगी, वरना छात्रों की संख्या बटे टीचर बाईस बटा एक आ रहा है, कोई टीचरों की जरूरत है नहीं उत्तर प्रदेश में। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे किसी वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।